देरा दूसे खबर है, खत्म हुई है, All-Bether Road की एक समिक्षा बैठक चल रही थी, वो खत्म हुई है केंद्रीय मंत्री नितिम गटकरी बनमंत्री प्रकास चावरेकर के साथ बैठक सियम रावत नितिम गटकरी से अनरोध किया है, गैर सेड के लिए सड़क मार्ग विक्सित कर ने का अनरोध किया है, किंद्रीय मंत्री ने दी सैधान्तिक सैमती, बैठक के बाद तथा कथित परियावरन विदों पर जमकर वड़ से मुख्य मंत्री तरविन सिंग रावत, हाई पावर कमेटी के अध्यक्ष रभी चोपड़ा पर भी मुख्य मंत्री ने सवाल खड़े किये हैं, कमेटी ने रिपोर्ट देरी में देरी की, मुख्य मंत्री ने कहा, ओल वेदर रोट का महत कुछ लोग नहीं समझ रहे हैं, मुख्य मंत्री तरविन सिंग रावत का अधि सक नजर आ रहा है, देरादूं से खबर खत्म होई है, ओल वेदर रोट की समिक्षा बैठ चर्चा आज उसको लेकर के वुई है, और सुप्रिम कोर्ट की एक हाई पावर कमेटी बनी थी, और सुप्रिम कोर्ट में उसमें स्पस्ट निर्देश दिये थे, एक उसको टाइम फ्रेम ने किया था, दूसरा उसमें कहा गया था कि जो भी निर्णे होगा, तो बहुमत क्या थार पर होगा, तो उसमें कुल पत्चीस मेंबर थे, जिन में से 21 लोगों ने समर्थन में कहा कि शार आउर दरोड बनना चाहिए, और चार लोगों ने उसका विरोध किया, लेकिन उस कमेटी के जो चेर्मेन है, उन्हों ने उस प रिपोर्ट दी, और तीन दिन पहले ही उसकी रिपोर्ट सासन को दी जो लिए, और उसके कारण उसको एक तरह से लटकाने का प्रियास किया गया, और बहुत ये दुरभाग्य की बात है कि इस रोड के महत्तों को आज भी लोग नहीं समझ पा रहे हैं, पंकज पवार हमारे सहीयोगी देरदून, बियरोचीफ हमारे साथ जोड़ रहा है, पंकज ऑल वैदर रोड की समिक्षा बैठक क्या कुछ खास रहा इस बैठक में? पंकज प्रशड़कों के साथ जाए लेकिन जिस तरीके के हालात जो सुप्रीम कोट की कमीटी की जो रहा है पावर कमीटी ती उसके अद्वियक शिया फिर उनके जो सदस्यों द्वारा किया गया, उसको लेकर मुख्यमंतरी ने भी नाराज जिए जिदाई मुख्यमंतरी पर कहा कि कुछ तथा कतित पर्यावान विज जो है वो इस सामरीक महत्युकी और इस महत्पून जो योजना है आलवेदर रोड की उसको पूरा नहीं होना देना चाहते हैं, मुख्यमंतरी ने सीधे-सीधे नाम तो नहीं लिया लेकिन जो हाई पावर कमीटी के अद्दक्स हैं उन पर सीधे-सीधे सवाल खड़े किया और वह रवी चोपड़ा उन्होंने साब तौर पर कहा कि एक तो उन्होंने रिपोर्ट देर में दी और दूसरी सबसे बड़ी बाद यह है कि वह अंतरिम रिपोर्ट अपनी शौप दी है उन्होंने साब तौर पर कि इस तरीक स समझनी की कोशिश नहीं कर रहे हैंगी कितना हमारे लिए ये आलवेदर रोड महत्पूर्ण है तो कुल मिलाकर समीशा बैटक में काफी कुछ हुआ है और ये जो है उस पर परियावरन विदो पर भी मुख्यमंतिरी ने अपना जरूर तंज कसा है थी थोड़ा जानकारी ओलवेदर रोड की अपडेट को लेकर किस तरह से काम चल रहा है क्योंकि एक लंबा वक्त जब बीखता है तो वक्त के साथ साथ परिशानिया ज़्यादा हो जाती है चुनोतिया ज़्यादा हो जाती है जैसे आपने का रेट बढ़ जाता है और तमाम के द्वारा लेकिन अब 2020 आ गया है और अभी 2021 तक यह पूरा हो जाएगा इसका भी अभी तक सवाल बढ़ने हुए हैं तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री की तरफ से भी और केंद्रिया मंत्रियों की तरफ से भी इस पर सवाल घड़े किये गये कल फिर एक बार फिर बैटक हो ऑगी तमाम लोगों की और कल इसको लेकर एक और आगे क्या कुछ हो सकता है कि यह तरीक से इसको एक्सलेरेट किया जाएeren चाछू होगी तो आखिर acesso में अरट है कि इन जाये गी और आफिसमें जाए और का इसक पर सवालिब बोर बनावराने हैं Bryce पंकज गैरसेंड को लेकर सडक मार्ग से जोड़ना और जो गैरसेंड तक जो आज के दौर में सडक है वो काफी खतरनाक है वो काफी संकरी है उसको लेकर भी बात हुई है केंद्री मंतरी निदिन गटकरी के साथ? अब बिल्कुल पंकर जी इसको लेकर मुख्यमंतरी ने आगरे किया था क्योंकि सरकार की तरफ से ग्रेशमकाली इन राजधानी इसको बनाने की गोशना कर दी गई है तो ऐसे में मुख्यमंतरी ने कहा कि ये टूले इन सडक वहाँ पर होनी चाहिए तो इसको लेकर जो केंद्री मंतरी निदिन गटकरी है उन्होंने अपनी सहदानतिक सहमती दे दी है और उन्होंने मुख्यमंतरी से सावतार पर कहा है कि वो अपना परस्ताव भेजें और परस्ताव भेज कर उसको जल्द से जल्द हम पास करवाने की कोशिश करेंगे तो कुल मिलाकर मुक्यमंदरी ने ही बताए कि कौन कौन सी सड़कों को उसमें जोड़ना है कुल मिलाकर आपका अमाज बनाने के लिए तमाम जानकारी के लिए